नमस्कार दोस्तों, PL TRICKS में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस क्लास में आपको UPSSSC VDO RE-EXAM 2022 के लिए घटना चक्र टोह सीरीज का प्रैक्टिस सेट दूसरा लेकर आया हूं और इस प्रैक्टिस सेट के हिंदी के 50 महत्वपूर्ण प्रश्नों को इस क्लास में देखने वाले हैं। दोस्तों इसके पहले घटना चक्र टोह सीरीज का प्रैक्टिस सेट पहला कंप्लीट करा दिया गया है। दोस्तों यदि आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां पर जाके देख सकते हैं। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर करिए। दोस्तों आइए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, वह स्वतः ही जान जाएगा में वह सर्वनाम है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, निजवाचक सर्वनाम। अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेकंड, जब कोई सरकारी पत्र, कार्यालय, ज्ञापन या ज्ञापन एक साथ अनेक प्रेषितों को भेजा जा रहा हो तब उसे क्या कहा जाता है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, परिपत्र कहा जाता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्ड, महावीर प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल को क्या संज्ञा दी है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, बीजोपन काल। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल को बीजोपन काल की संज्ञा दी है। और आदिकाल को doctor George Grierson, doctor Ramkumar Verma ने चारण काल कहा है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल और विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने वीर काल की संज्ञा दी है। दोस्तों ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर, दिए शब्दों में से नित्य एक वचन में प्रयोग होने वाला कौन सा शब्द नहीं है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, हस्ताक्षर, ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फाइव, हिंदी स्वरों का वर्गीकरण जब जीभ के भाग के आधार पर किया जाता है तो निम्नलिखित में से कौन सा भेद इसके अंतर्गत नहीं आएगा? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, विवृत स्वर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द वर्तनी की दृष्टि से गलत है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, आंख। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन, वर्तनी की दृष्टि से दिए गए विकल्पों में से अशुद्ध विकल्प छांटिए। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, बेंग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर एट, स्वार्थ में निम्नलिखित में से कौन सी संधि है? तो दोस्तों आपको बताना है स्वार्थ में कौन सी संधि है। तो स्वार्थ शब्द में दीर्घ स्वर संधि है दोस्तों, और इसका विच्छेद यदि आप करते हैं तो स्व प्लस अर्थ आपको मिलता है, स्व प्लस अर्थ बराबर स्वार्थ होता है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, दीर्घ स्वर संधि है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन, पावन का संधि विच्छेद निम्नलिखित में से कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा पाव प्लस अन बराबर पावन होता है, तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन, भीष्म पितामह ने आजीवन शादी न करने का प्रण लिया था, रेखांकित शब्द का समास होगा। तो दोस्तों इस क्वेश्चन के यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए है, अव्ययीभाव समास। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्न में से कौन सा कर्मधारय समास है? तो दोस्तों आपको बताना है इनमें से कौन सा कर्मधारय समास का उदाहरण है। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही जवाब ऑप्शन ए है, नील गगन, इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, सम उपसर्ग से बना शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? तो इस क्वेश्चन के यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, सम्मुख, इसका सही जवाब है। सम उपसर्ग से बने शब्द हैं सम्मुख, सम्मेलन, संयोग, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, परा उपसर्ग का अर्थ है। तो दोस्तों आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में परा उपसर्ग का अर्थ इनमें से कौन सा होगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी है, उल्टा। परा उपसर्ग का अर्थ होता है उल्टा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, कृदंत शब्द कृत प्रत्यय का उदाहरण है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, खिलाड़ी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्नलिखित में से आंख का तत्सम रूप कौन सा है? तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, अच्छी। आंख का तत्सम रूप अच्छी होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, विसर्ग का प्रयोग किन शब्दों में नहीं होता है? तो किन शब्दों में नहीं होता है दोस्तों? ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, तद्भव में विसर्ग का प्रयोग नहीं होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, चौथा का तत्सम शब्द है। तो चौथा का आपको तत्सम शब्द बताना है दोस्तों। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, चतुर्थ। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एटीन, निम्नलिखित में से ध्रुव का तद्भव शब्द कौन सा है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, धुआं। धूम्र का धुआं होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, व्युत्पत्ति के आधार पर शब्दों के कितने भेद होते हैं? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर ऑप्शन ए है, तीन भेद होते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, स्वतंत्र स्वतंत्रता सबको प्यारी होती है, वाक्य के रेखांकित शब्द का संज्ञा भेद है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, भाववाचक संज्ञा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, पुरुषवाचक सर्वनाम चुनिए। तो दिए गए ऑप्शंस में पुरुषवाचक सर्वनाम का आपको चयन करना है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, आप। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, क्रिया चुनिए। मेरी बहन सविता हिंदी भाषा सीखती है। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, सीखती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23, आहा आप आ गए, वाक्य में आहा शब्द है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा दोस्तों, आप अव्यय है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24, सीता सखियों सहित पुष्प वाटिका गई। तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, संबंध बोधक। और वाक्य में रेखांकित अव्यय प्रयोग निम्नलिखित में से किस भेद का उदाहरण है? तो यहाँ पे ऑप्शन सी सही जवाब हो जाएगा, संबंध बोधक का। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25, कौन सा शब्द अनेक का पर्यायवाची है? तो दोस्तों आपको बताना है अनेक का पर्यायवाची इनमें से कौन सा है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी है, सेना होता है। अनेक का पर्यायवाची सेना। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26, कामदेव का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? तो कामदेव का पर्यायवाची शब्द मनोज होता है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27, अग्रज का विलोम शब्द है। तो अग्रज का विलोम शब्द इनमें से कौन सा है दोस्तों? अनुज होता है। अग्रज का विलोम शब्द अनुज है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28, दीर्घायु का विलोम होगा। तो दीर्घायु का विलोम आपको बताना है दोस्तों। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, अल्पायु। दीर्घायु का विलोम अल्पायु होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29, इस वर्ष हिंदी साहित्य की कुछ अवरुद्ध रही, रिक्त स्थान भरने के लिए उपयुक्त शब्द चुनिए। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, प्रगति। इस वर्ष हिंदी साहित्य की प्रगति कुछ अवरुद्ध रही। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30, गांधी जी का रामराज्य का स्वप्न आज तक नहीं हुआ। तो आपको बताना है इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी है, साकार। गांधी जी का रामराज्य का स्वप्न आज तक साकार नहीं हुआ। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31, जिसका उपचार ना हो सके के लिए एक शब्द आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, असाध्य कहते हैं। जिसका उपचार ना हो सके के लिए एक शब्द है असाध्य। अगला क्वेश्चन, किसी तथ्य को जानने की इच्छा रखने वाला कहलाता है। किसी तथ्य को जानने की इच्छा रखने वाले को जिज्ञासु कहते हैं। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33, अंधेर नगरी का अर्थ है। दोस्तों आपको बताना है अंधेर नगरी का अर्थ इनमें से कौन सा है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, अन्याय की जगह अंधेर नगरी का अर्थ होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 34, चौकड़ी भूल जाना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो चौकड़ी भूल जाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है दोस्तों? ऑप्शन सी आंसर सही हो जाएगा, घबरा जाना।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 35, अंधों में काना राजा रेखांकित लोकोक्ति का अर्थ है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, गुणहीनों के बीच एक गुणवान व्यक्ति। गुणहीनों के बीच एक गुणवान व्यक्ति अंधों में काना राजा लोकोक्ति का अर्थ है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 36, सलमा घर जाती है वाक्य है, तो किस प्रकार का वाक्य है दोस्तों? तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, सरल वाक्य है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 37, निम्नलिखित में से संयुक्त वाक्य का चयन कीजिए। तो संयुक्त वाक्य क्या आपको चयन करना है दिए गए ऑप्शन में दोस्तों। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, उसने खाना खाया और सो गया। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 38, सही विकल्प का चयन करें जो शुद्ध वाक्य है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, तुम अपना काम करो। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 39, राम आम खाता है में वाच्य का कौन सा रूप है? तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, कर्तवाच्य है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 40, उसने टेढ़ी चाल चली वाक्य में कौन सा कारक है? ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, कर्ता कारक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 41, बिल्ली छत से कूद पड़ी कौन सा कारक है? तो दिए गए ऑप्शन में आपको दोस्तों राइट आंसर देना है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, अपादान कारक। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 42, इनमें से कौन सा पुल्लिंग शब्द स्त्रीलिंग शब्द में प्रत्यय लगाने से बना है? तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, भेड़ा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 43, इसमें स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है? इसमें स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है दोस्तों? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, ख्याति जो है स्त्रीलिंग शब्द है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 44, मैंने आम खाया यह वाक्य किस काल को प्रदर्शित करता है? ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, भूतकाल। अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 45, निम्नलिखित वाक्यों में से वह वाक्य चुनिए जिसमें गुणवा-, गुणवाचक विशेषण का प्रयोग किया गया है। राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों, वह नटखट बालक संगीत नहीं सुन रहा है। ऑप्शन ए राइट है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 46, नीचे दिए गए शब्दों में से किसकी वर्तनी शुद्ध है? आपको चयन करना है। राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, द्वारका। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 47, निम्नलिखित में से प्राचीन भारतीय आर्य भाषा कौन सी है? तो प्राचीन भारतीय आर्य भाषा इनमें से कौन सी है दोस्तों? वैदिक Sanskrit. Option D right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 48, कौन सी प्राचीन भाषा नहीं है? तो आपको कौन सी प्राचीन भाषा नहीं है आपको बताना है दोस्तों। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, पंजाबी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 49, क्वेश्चन नंबर 49 है, एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल का हिंदी पर्याय कौन सा है? इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, प्रशासनिक नियंत्रण। अगला क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन, यदि हिंदी प्रश्नवाचक वाक्य का उत्तर हाँ ना में दिया जा सके तो उसका अंग्रेजी अनुवाद करते समय वाक्य शुरू करते हैं, तो कहाँ से शुरू करेंगे वाक्य को? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों यहाँ पे right answer option, option B right answer हो जाएगा, ऑक्सिलरी वर्ब से। यदि हिंदी प्रश्नवाचक वाक्य का उत्तर हाँ ना में दिया जा सके तो उसका अंग्रेजी अनुवाद करते समय वाक्य ऑक्सिलरी वर्ब यानी कि सहायक क्रिया से प्रारंभ करते हैं। दोस्तों आज की इस क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।